प्रादेशिक समचार एकांश की खास पेशकस चर्चा में मैं लीना आप सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत करते हैं। जनता के प्रतीनी धी बनने वाले हैं। इन्ही सम्मुद्दों को लेकर आज हम चर्चा करेंगे। साथ ही ये भी जानेंगे कि किस तरह के मुद्दे हैं जो लोगसभा चुनाओं में होने चाहिए। और इसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद हैं। मेरा सवाल प्रोफेसर साथ से। प्रोफेसर साथ जो चुनाओं होने को हैं ऐसे में अगर देखा जाए तो में जो मुद्दे हैं किस तरह के होने चाहिए लोगसभा चुनाओं के मद्दे नसर। देखिए लीना जी भारती लोकतंत्र की यह खुबशूरती रही है कि अलग अलग चुनाओं में जब भी हमारा देश गया तो राजनेतिक डल अपने अपने विशियों को चाहे अलग अलग समय पर अलग अलग एंगल से रखने का प्रयास किये। लेकिन अभी जो नजर आ रहा है इलेक्षन का मिशन अभी चुनाओं के तीथी गोशित नहीं किये। लेकिन मुझे सम्वेधान सभा में इतिहास के पन्नों को पलटते हैं। तो डक्टर अम्बेटकर जी नेहरु जी से समबाद किये थे। और बोले कि राजनेतिक स्वतंत करता नहीं मिलेगी तो इस लोग तंत्र को परिपक्व लोग तंत्र नहीं कहा जा सकता। तो मैं जिस तरह से देख रहा हूं वर्तमान समय में इस लोग सभा चुनाओं में जाने के पहले दोनों राश्टी राजनेतिक डल चत्रिजगर के परिप्रेक्ष में बात करें या नेशनल इस तरपर या फिर अन्य प्रान्तों में अन्य च्छत्रिव पार्टियां यह आर्थिक और सामाजिक विस्यों को जादा रखने का प्रयास कर रही हैं। लेकिन हमें या इस्मरण रखना चाहिए कि इस से कोई इंकार नहीं है। यकीन यह सत्य है। लेकिन तिती ग प्रकार से जिस तरह से जो अन्य वर्ग हैं समाज में जो रहते हैं या फिर एक तरफ राम का विशय भी है तो दुसरे तरफ जाती जलंगरना का भी विशय है तो यह समुल विशय चुनावती थी गोसित होने के बाद जैसे जैसे इलेक्षन आगे बढ़ेगा डैनमिक होते ज पत्वपोन रहेगा जी अगर बात करें आपने कहा कि महंगाई बेरोजगारी के साथ जाती गत्मुद्दे भी शामिल है रावती जी मेरा सवाल आपसे जैसे बस्तर सरगूजा ये ऐसे शेत्र हैं जहां पर आदिवासी बाहूली ये शेत्र में आते हैं ऐसे इनके परिपे के रूप में जाना जाता है और अभी भी विकास के पयमाना वहां पहुंचा है आज भी सुधूर पुर्व आमन के साधन का भाव है सिक्षा अभी पहुंचा नहीं है और याता-याद के साधन रेल मार गहो चाईजेउ बimoreन विकास की ओर नहीं पहुंचा है अभी एक तरह स लोग कहना चाहिए सपना देखते हैं कि हमारा चेतर का वीकास कब होगा नेकिन कोशिष सासन प्रसासन की है उन पहूंच भी लोगों तक पहुंचे और सीचे कुष ततरोजगार को सभी ecosystem के लिए उपरप्द करा सके लेखिन ये कब तक संभखोगा ये देखने वाली बात है फिरहाल अभी समस्याएं हैं वो लगतार बनी हुई है ग्रामीन शेत्र की समस्याँ अलग है और विशेशकर बस्तर्क जहां नक्सर परभावित एरिया है वहां अभी भी आवगमन के साधन नहीं है शीक्षा के साधन नहीं है शीक्षा के साधन है तो बिल्डिंगे नहीं है और बिल्डिंग है तो सब्जेक के सीचर नहीं है और जो भरतियां भी होती है तो कभी-कभी ऐसा लगता है हमको कि बाहरी ओपन भरती होती है तो बाहरी लोग जाते हैं वो वहां पर रहना नहीं चाहते हैं सुईधाओं के तो हमको विशेश रूप से बस्तर और सरगूजा में सिख्षा को बढ़ाना पड़ेगा और खास करके इस्थानी भासा बोली पर भी बहुत तमाश से प्रयास हो रहे हैं लेकिन अभी तक गोंडी, हल्बी, भत्री और साद्री में पढ़ाई सुरू नहीं हुआ है प्रयास है सरकार का लेकिन अगर जिस दिन ये पढ़ाई सुरू हो जाएगा तो जैसे प्रात्मीक तक तोर पे गुजराती, बंगाली, सिंधी भासा बोलते हैं वैसे हमारे चत्तिस गड़ के लोग भी अपने इस्तानी भासाम बोली में पढ़ाई करेंगे तो मैं सौसता हूँ ज्या पैमाने होने चाहिए ग्रामिन शेत्रों में सिक्षा की कमी है, टीचर्स की कमी है, क्या लगता है आपको विकास का पैमाना कैसे निर्धारित होना चाहिए और लोकसभा चुनाओं के मद्दे नजर इसको हम किस तरह से देखते हैं देखिए लीना जी इसे पूरी इकाई के रुप में देखना चाहिए है। सब्सक्राइब कर दो देखिए लोकसभा का चुनाओ राष्टी मुद्दों के उपर होता है और यह जो इस्थानी मुद्दे है यह इसको लोकल सिल्प गवर्मेंट नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत, ग्राम पंचायत यह जो रहते हैं यह इस्टेट गवर्में का, लेकिन नेशनल जब विशाय आते हैं, तो देखिए, आपने कहा कि एक पार्टी अपना पूरा 11 प्रत्यासी 36 गड़ के मद्य नजर घोशित कर दी, और दुसरी पार्टी अभी 6 प्रत्यासी ओं की सूची जारी किये, लेकिन इतिहास के पन्नों को पलटते हैं लीना जी जब हम मध्य प्रदेश में थे, तो 96 से लेकर के 2019 तक, बीजेपी को लोकसभा में सफलता, 86% से लेकर के 90% मिली, अब बात आती है नतरित्व का और प्रत्यासी ओं का, 2014 में नतरित्व प्रधान मंत्री, भावी प्रधान मंत्री के रूप में जो मद्दान व्यवहार हुआ, उसमें 24% प्राइम मिनिस्टर घोशिक जो किया गया था बीजेपी के द्वारा, उनके कारण उस पार्टी को ओट मिली, वही 2019 में जाकर के 33% हुआ, प्रत्यासियों की बात आती है, तो प्रत्यासियों को, 2014 में 600% ओट प्रत्यासियों के नाम से मिला, और 2019 में 70% ओट मिला, किसी लोकसभाशिक में कम, तो किसी में जादा, एवरेज जो आया, अब यहाँ पर मुलबातिया है, कि दोनों पुलिटिकल पार्टियां, राष्ट् करते हैं, तो मुझे लगता है कि इस समय कांग्रेस भी, जो 6 प्रत्यासियों का गोश्टना की है, उसमें से 5 को तो कह सकते हैं, कि वो fight करेंगे, और एक दिल्चस्प चुनाव हो सकता है, और यह भी हो सकता है, बाकी जो प्रत्यासियों की गोश्टना हैं, लेकिन यह तो है इस्टेट गवर्मेंट अभी तीन मेहने में अपना जिस तरह से पर्फार्मेंस दिखाई है और दो पर्टिकुलर तीन विशियों को जो एड्रेस की खासतर से किसानों को 31 रुपए का इसके पहले भुपेज दी के सासनकाल में राजी उगांधी किसान निया योजना तो धान यहां का प्रमुक मुद्दा रहा है और यह आज का नहीं अजित जोगी जी प्रथम प्रदान मुख्य मंतरी बने वहां लेकिन यहां इस चुनाओ में बड़े परसनालिटी चुनाओ मैडान में दिखाई दे रहे है तो दिल्चस پर हो सकता है चुनाओ और 10 साल में केंद्र में जो सरकार रही है उनका एंटिंग दिखाई दे सकता है लेकिन BJP अपने multiple programs को लेकर के चुदावा में जा रही है वो सामाजीक और सांस्कृतिक, सांस्कृतिक में धर्मा भी जुड़ा हुआ इस सब विश्यों को ले रही लेकिन multiple programs अब यहाँ पर जो विपक्षी पार्टियां है वो किस तरह से ऐसे विश्यों को एड्रेस करती है या महत्वपोना होगा बिल्कुल, राबटी जी आपसे मैं जाना चाहूँगी कि 36 गर्ड धान का कर्टोरा कहा जाता है किसानों को बहुत जादा यहाँ पर प्रात्मिकता दी जाती है ऐसे में आपसे मेरा सवाल की किसानों के मद्धनजर क्या कुछ परिशानिया है किसानों के क्या मुद्धे है जो निकल कर सामने आता है या एक मुद्धा यूग कहे बनाय जा सकता है देखे, किसान 36 गर्ड सरकार को बनाता है और 36 गड़ में समय समय पर प्रसासन को भी बदल देता है क्योंकि यहां मुल रूप से किसान ही है यहां पर और किसान अधारी चुनाव हुए हैं और जो MSP लागू होता है धान का मुल्या उसके कारण पिछले रमन सरकार वापस हुआ था उन्होंने पूरा पैसा नहीं दिया था और जो बोनस था उसकी रासी नहीं दिया था इस मुद्दे को कांग्रेस ने उस समय जवर्दस्ट धंग से उठाया दोहाजार अठारा में और वापसी किया था लेकिन अभी फिर से बीजेपी की सरकार आई है वो किसानों के मुद्दे को लेकर ही आई है आज MSP जो एक पर घोषनाय की थी लेकिन उस पर जड़ा ध्यान नहीं दिया गया है जैसे 36 गड़ में उभरता हुआ हमारा राच पार्टी था उन्होंने 4000 रूपिया प्रती कुंटल की बात की थी और अगर उसको देखें तो आज अगर 4000 रूपिया प्रती कुंटल खरिते तो अभी 900 है और इसको देखना चाहिए और अभी वर्तमान में जो चल रहे हैं किसानी के बाद वो लगातार बहुत दूर तक तो नहीं पहुंचा है लेकिन गाओं में जो फसल था धान के बाद जो अन्य फसले हैं उसका उत्पादन भी बढ़ा है लेकिन फिर से धान की उपच की और किसान वापस आए हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि हमारा धान एक मुस्त बीके और हमको लाब मिले लेकिन सरकार एक बार इसमें और ध्यान देना चाहिए जो रवी फसल है उसका नुकसान जो हो रहा है वो काफी महत्वपोर्णा माइने रखता है किसानों के लिए प्रफेसर साब किसानों को जिस तरह से नुकसान हो रहा है जैसे राव्टे जी ने अपनी बात रखी अब इस पे आपका था क्यान है दोनों पक्षे हैं लीना जी धान में तो 31 प्या जो दिये लेकिन अन्य और भी फसल है मक्का है या फिर कपास है या फिर अन्य लेकिन फसल जो है हमारे देश में 23 फसलों के ऊपर ही MSP घोशित किया जाता है और खरीदी जो होता है FCI के माध्यम से उसमें और 6-8 पर्षेंट खरीदी होती है अब यहां पर यह है दूसरी बात है किसादों के साथ इसमें कोई डाउट से दूसरी के जो wander around our Martxi जो उठाय के उनका कास्ट बढ रहा है değil अगिन यह पर चुर्ड़ जो развारिश देन का काम हो या फिर सरी स्रमीकों को जो पैमेंट किया जाता है यह पिर हम कह सकते हैं मैडीसीन जो उपीया जाता है रासाजी खादों में वृद्धी हुई है लेकिन ये भी सच है कि 36 गड़ में विगत 5 वर्ष जो भुपेश जी की सरकार रही अभी विश्णु देव जी की सरकार है ये इंडिया में सबसे जादा हाइस्ट रेट धान के किसानों को मिल रहा है पहले कहा जाता था कि उत्तन ख भी उनके पास जमीन भी नहीं है लेकिन वो रेक से ले करके कर रहे हैं तो अब दूसरी बात है आज किसानों की चर्चा हो रही तो अभी भी गोठान जो है उसको री सफल करने की आवश्चता है उसको और माडन बनाने की जरूरत है क्योंकि अभी भी फसलों की चरी हो रही है और जिस समर सीजन के कुराप की बात राउटे जी कर रहे थे उनको बचा पाना कखिन काम है रत जगा किसान करते हैं तो इसके उपर भी फोकस हो अब दूसरी बात मैं आता हूं जो सबसे महत्वपूर्ण है देखिए आम नागरिकों को यह नहीं लगना चाहिए कि प्रसास सरकार योजनाएं बनाती हैं उन योजनाओं के ओपर आज बहुत अच्छा लगा कि आज अकबारों की शुरकियां हैं कि छत्रीजगर के मुख्यमंतरी जी यह निर्देश दिये हैं कि जो नीतियों का निर्धारन होता है और क्रियानवयन की बारी आती है तो उसमें कोई ल अनवयन होगा और इसका आम जनता में बहुत ही फ्रुटफुल फल दाई इंपक्त पड़ता है लिए बिल्कुल प्रोफेसर साब उने जो बात की किसानों को लेकर अब रावते जी मेरा सवाल आप से है किसानों की हमने बात की अब बात करते हैं युवाओं की उन पड़कर आई जा सकती है क्या ये लोगसभा चुनाओं के मुद्धों में भी आ सकता है लेकिए लीना जी 36 गड़ इस्तर पे कोसिस तो सरकारों के द्वारा बहुत किया गया है लेकिन जितने दूर तक पहुचनता ही है छीक्षा का इस्तर और पहुच वहां तक नहीं भावने नहीं है भावन विहिन है और अभी एक हपता पहले विजापूर में उसुर बलाक आवापली गाउं है वहां से दो किलो मेटर में चिंता कुंटा गाउं है वहां पर पोटा के विन में आग लग गया पहले सुने थे कि भावन विहिन इसकुलों पर भावन बनाया जा रहा हैं लेकिन उसमें बताते हैं डेड़ करोर खर्चा हुआ लेकिन इस्थाई भावन नहीं होने कारण बहुत नुक्सान हुआ है और एक बच्ची का उसमें जलकर खत्समापता हो गई है तो हम चाहते हैं इस्थाई बिल्डिगे बने प्रसासन के पास धन की कमी नहीं है लेकिन इस्थाई भावन नहीं होने से हास्टलों की भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है रमन सरकार ने गीदम के पास जाओगा में बहुत अच्छा इसकुल बनाये था प्राइमरी से लेकर कालेस तक एक ही जगा पूरी बेवस्थाएं दी है ऐसा हम चाहते हैं बस्तार की विकास के लिए कि हर जिले में इस तरह के माडल इसकुल हो और आश्रम क्यों हैं इसकुलों के हास्टल है उस पर फोकस किया जाए और बीच में जलिया म आरी बात आई थी तो आश्टलों की बेवस्था बहुत अच्छे बेव बनाये थे बीना पर्मिशन के बच्चे कहीं नहीं जा सकते वार्डन और पुलीस सिपाही की भी बेवस्था थी लेडिस और जेन्ट की वो सब बेवस्थाएं फिर से समाप्त हो गई हैं अगर यह ब करना पड़ेगा क्योंकि अभी सीख्छा उसी स्तर पे नहीं पहुंचा है जैसे बड़े-बड़े सहरों में में अभी गाउमें तो गाउम का इस सोचने का तरीका भी बहुत चोटा है जैसे सब्जेक्टर नहीं है लेकिन हम सोचते हैं पूरे भारत के सकूलों में एक इजाम होता है, तो बस्तर के लोग पिछड जाते हैं, इसलिए कि वहाँ सब्जेक्ट टीचर नहीं है, और इसकोले भी सही जगा में सही समय पे नहीं चल रही है, इस पर भी हमको फोकस करना पड़ेगा, तब सार्थाक होगा, पूरे देश की सिख्छा वेवस्ता, एक साथ ह एक परिच्छा हो, वो अभी अस्पल साबीत हो रहा है, दूसरा इस्थानी भासा का प्राभाव है, अभी हमारे बस्तर और सर्गुजय चेत्र में हिंदी ठीक से नहीं बोल पाते हैं, तो इस्थानी भासा पे जुके संदेने से वो अच्छा ग्रोथ करेगा, आउस पर फो अच्छे होना चाहिए, रावटे साहब ने जो चीज़े कही, प्रोफेसर साहब जैसा की ग्रामिन शित्रों में आज भी पढ़ाई का भाव है, सिक्षा का भाव है, ऐसे में हम राइपूर जैसे दोर गया, बिलासपूर जैसे सीटीज की अगर बात करें, तो हम उच्छे स जमाना भी है, लेकिन मैं आपके साथ सेर करना चाहूंगा, हमारे देश में हमारी सरकार का टोटल बजट ट्रेंटल गवर्मेंट का एवरेज एक लाग आठ आठ हजार करोड का है, अब बजट में ये इसकोली सिक्षा के लिए भी है, और साथ ही साथ हायर एजूकेशन के लिए है, इसी में मिड़े मिल भी सामिल है, इसी में ब्लडिंगे भी सामिल है, उनका मेंचनेंस भी सामिल है, सिलरी भी सामिल अब हमारे देश में पहली कक्षा से लेकर के पांचवी कक्षा तक 97.8% बच्चे रजिस्टर्ड होते हैं प्रवेस लेते हैं लेकिन छटवी कक्षा में जब वो जाते हैं तो वो हो जाता है 95% और आठवी जब वो बच्चे पास करते हैं नवी कक्षा में पहुंचते हैं तो उसमें रजिस्टर्ड होने वाले बच्चों की पर्सेंटेज है 79% और दसवी से बारवी में जब बच्चे पहुंचते हैं पास होते हैं तो वो है 51% इसका मतलब हम जो श्टार्ट किये उसमें से 50% जिनको ब्रेन फोर्स बनना था वो लेबर फोर्स में सामिल हो जाते हैं और यहीं पर यह युवा अब बेरुजगारी के मसले के उपर यह अ और संगठीच चेत्र के लिए हायरे जुकेशन में जो बच्चे जाते हैं अब हायरे जुकेशन में जब पहुंचते हैं तो मैं तीन प्रधान मंत्रियों के कारेकाल का रिसर्च के उपर बजट काई के उपर सेर करना चाहूँगा जिए सबसे ज़्यादा बजट इन कारणों से उसी बजट को इस्टेबल किया गया अब यहां पर इस्टेट गवर्मेंट जो है उनकी भी महती जिम्मेदारी होती है कि वो सिक्षा और स्वास्त के उपर अपने बजट को बढ़ा है लेकिन टेकना लाजी में परिवर्तन हो गया है अब तो AI अस्तित्व में ह है और निस्ट रुप से इससे बेहतर सिक्षा मिलेगी अगर उस टेकना लाजी का प्रयोग किया जाता है एक अच्छी बात इस चर्चा में आई एकी कित पाठ्यक्रम का एकी क्रित पाठ्यक्रम के या कई सदियों से बहस का विशाय रहा है लेकिन वर्तमान समय में हम जो भ चात्रों की पढ़ाई के मुद्दे को आपने उठाया वैसे ही राव्ती जी मेरा सवाल आपसे है कि बेरोजगारी भी एक बड़ा मुद्दा है क्या शेत्रे इस तर पर जो लोग जो बच्चे पलायन करते हैं बाहर जाकर नौकरी करते हैं उनको शेत्रे इस तर पर क्या ऐ सब्सक्राइब फ CRC मेरे में ऐसकी और वैर्ज चैने को सनौकरारी करता हो सकता है और भी इसे परल यह नजहाँ है अदो को पश चह्तीरड़ मेंने आदिक में और होती है उसमें लोगों का मर फि — नगणिया पर सेंट रहता है तो ऐसे मुख्याला को जहां मुख्या होना चाहिए कार्याला है वहां से भरती हो तो इस्थानी लोगों को प्रात्मिक्ता मिलेगी आज आप बैला डिला बचेली जाके देखेंगे तो बाहरी लोगों का वर्चस्व है कम्पणियों में तो हम को जो सीक्षा है यहां परवेवस्ता उस धीक्निकल रूप से उसको डेवलप करना चाहिए जो प्रीप ओडेते हैं इंजरींग का वो सब का यहां पढ़ाई के साथ साथ उसको IIT में convert करना चाहिए तब इस्थानी लोगों को टेक्निकल रोजगार मिल सकता है अभी हम बार्वी तक पढ़ते हैं उसके बाद सीधा नौकरी खोशते हैं लेकिन हमारे पास कोई ब्योसाईक ज्यान नहीं रहता है इस कारण हमको बहुत प्राब्लम होता है नौकर में आजकाल सुकर पालन हैं बकरी पालन हैं मचली पालन हैं तमाम और क्रिसी में तो अच्छा डेवलप हुआ है अच्छा डेवलप हुआ है हम लोग भी शुरू किये हैं हम लोग पूर्णता क्रिसी में अधारित हैं लेकिन फिर भी हम क्रिसी को परिवर्तन कर रहे हैं इस पक्ष हमें हैं, तो नए-ने जो आ रहे हैं, डिवलप्मेंट, उस पर सरकार के तरफ से प्रसिक्षन दिया जाए, लगतार प्रसिक्षन दिया जाए, और खास कर कि विशेश कर पसू पालन में बहुत इसकोप है, इसमें कोई ग्रिजवसंस की जरूरत नहीं है, बड़े एज इसमें जगह भी कम लगता है, और सब कुछ प्राबलम कुछ नहीं है, मार्केटिंग का भी प्राबलम नहीं है, वो घर में आगे खरीकते हैं, तो बेवसाय तो अच्छा है, डिवलप हो सकता है, और इस दिशा में सरकार के साथ साथ हमारे इस्थानी जन प्रतिनिदी है, उसको भी सोचना चाहिए, कि रोजगार को कैसे डिवलप किया जाए, क्योंकि धरती से हम उतना ही निकाल सकते हैं, जितनी उतकी समचा है, और अभी अभी आपो चल चल चलुँए, जैसा हमारे पास आखरी मिनट जो बचा है, उसमें, उन लोगों को मतदान के लिए कैसे प हम देखते हैं, सुदूर, आदिवासी छेत्रों में, नदियों को पार करके, पहाडों को चड़ करके, वे मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करने पहुंचते हैं, तो अर्बन एरिया में जो लोग रहते हैं, वो उसे छुटी के रूप में उसमें न डेवलप करें, उ बिलकुल, नागरिक होने की जो जिम्मेदारी है, वो जरूर हमाये जनता निभाएंगे, हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए हमाये दोनों ही महमानों का बहुत-बहुत शुक्रिया, तो चर्चा के आज की विश्यम है, आज फिल हाल इतना ही, मुझे दीजे, टीम क